आज मैं सीधे सिकरनीब आपको फिर्थक करने का नियम यानि की यगमकों की शुट्टा करने बताने जा रहा हूं जिसको लाप सिर्वेशन का जाता है और मैं दो महिना में आज मुझे दो महिना चैनल बनाए और आप लोगों के सहयोग से जबी मैंने 46 वीडियो अभी तक बन दालूँगा और उससे आपका ज्यादा ज्यादा फाइदा हो इस तरीके के बीडियो बनाए जाएगा देखें नियम क्या करता है पिथक करने का नियम आप लोग बारत कि सिलोवेस में जब पढ़ाया जाता है किसी के द्वारा तो बच्चे रखते हैं और लाज तक पेपर आप दक करने का जाते हैं कि कमने के विथक करना का नियम क्या होता है और बारत किसारद चाहे है यह तेख किलिए है आप लोग होता है प्रथा क्रण02 के अनपात में प्रिथक करना का लाटता है來了 content प्रथन पीडी की लग्षर दित्री पीडी में पर निस्ची तत्मान पर अलग हो जाता है। लिखें जिसमें जब एक जोरी जब एक जोरी विपरीट लग्षरों वाले सुद्ध तोध्म के बीच पौधों के बीच संक्रां कराया जाता है तो प्रथन पीडी प्रथन पीडी के लग्षरों का प्रथन पीडी के लग्षरों का दित्य पीडी दिती है प्रथन पीडी के संतत में संतत के यह संतान के यह एक सी बात है संतत में इन लग्षरों का इन लग्षरों का एक निश्चित अनपात में एक निश्चित अनपात में तृथक करण हो जाता है तृथक करण करण हो जाता है जिसे पिठग करण का नियंड करते है करते है पिठग करण कामिय करते है पिठब करने का अलग होना, यानि प्रथम पिड़ी की लक्षट विटी-पिड़ी में अलग हो जाते हैं, नियम, पिठब करने का नियम कहते हैं, तथा यह लक्षट प्रथम पिड़ी में, प्रथम पिड़ी में साथ-साथ रहने पर भी, साथ-साथ रहने पर भी आपस में मिश्रित नहीं होते हैं, तथा और युगमक निर्माड के समय, युगमक निर्माड के समय, ते समय यह लक्षट आधे आधे, युगमक में चले जाते हैं, चले जाते हैं, इसलिये इसे, इसलिये, इसे, इसे योगमकों की सुधता का नियम, भी कहते हैं, लेकर पहले इसको समझ लिजे गवार, पिठक करन का नियम, जब भी आपसे पूछा जाए, तो बच्चों को जल्दे याद नहीं होता, तीन नियम होते हैं, पिठक करन का नियम, एक स्वतनतर अभीवन का नियम, अगर देखेंगे तो इन्डल का नियम था नहीं, एक जनराजेशन था, उसको पढ़ाएंगे इसके बाद, इसमें एक का जाता है, पिठक करन का होगा, अ लिए गया है, लेकिन आब समान भासाम समझ सकते हैं कि पिठक करन का अलग होना, यानि कि जो माता-पिता के लक्षण होते हैं, और उनके बच्चे में पर प्रथन पिड़ी में आते हैं, उनका दिती पिड़ी में एक निशी तन पात में, अलग-अलग हो जाना क्या कर आधारी था, यानि मोनोहाविट क्रास पर, अगर आप दो जोड़ी लिख देंगे, एक जोड़ी कि देंगे, आप यह लिख सकते हैं कि जब विप्रीत लग ठवा दे, तब भी सही मान जया जा सकते हैं, लेकिन आप एक जोड़ी लिखेंगे क्यों कि नियम मेंडल ने एक स कोशन लगा है कि यह कहां साहिए है, यह सब इन्सेया टिम दे वाट वेट, लेकिन आपको हमारे एक चैनल पहले से बताते चला हैं कि जो किसी भी लेवल कोशन सहनु कर सकते हैं, उदारन क्या होता है, अब जब यह मोनोहाविट क्रास पाधारी था, यह संकस्न तो उदारन टेवल बता जूँगा कि कौन से प्रभावी लेक्षन होते हैं, कौन सा और प्रभावी लेक्षन होते हैं, लेजिए आप सोम वार्षे में यह रेगुलर सिस्टमेटिक तरीके से पूरी बायो कराने जा रहा हूं, आप चैनल रिक साज बने रहे, जो प्रभावी लेक्षन होता है, उसको हमेशा कैप्टर्स लिखते हैं, और प्रभावी लेक्षन क्या होगा, लंबा पौधा होगा, जो लक्षन क्या होगा, लंबा पौधा, यह क्या हो जाएगा, बावना पौधा, जो मतर की पौधे लेंगे, एक लंबा पौधा था, दूसरा क्या था, बावना और प्रभावी लक्षण को हमेशा capital letters लिखते हैं जो कि एलिल्स क्या आते हैं किसी जीन को लेटर से यानि कि किसी जीन को भीन भीन रूपों भी प्रदर्सित करना क्या कर लेता है तो फिप्टी परसंट करेक्टर एक जनेक से आता है से यह हैं सभी लंबे पाध्य इसमें दिखाई देंगे कि प्रभावी लख्षण ही प्रथम पीरी दिखाई देते हैं प्रभावता की नियम में आपको बता चुके हैं कि लंबे पोधा की हो कि इसका सोब परागन करांते हैं इसका किरेकफ़ति सबस्ट कराती हुआ क्षच के नोगे ते को सब्सक्रा करा है है यह य्दर सेक्षाओ परागन वह देखिए इसके साथ रिखना अीज के left हमें नार क्योंद हो गए है आप दूसरे वाले को इता हुं इसमाल वाले को इस से क्ला देज प्रेवाला को उठाई माल्टी अफी छोटे वाले को उठाई है आप अह negro ए कि यह हो गया आपका 230 will be be places and generation यह क्या का लाइगी second generation अप आप देखेंगे यहाँ कि यह क्या हो गया सुद्ध लंबा यह संकर लंबा है सुद्ध बवना यानि सुद्ध लंबा पौधा हुआ है संकर लंबा हुआ है संकर लंबा यह भी संकर लंबा है क्योंकि हट्टो जागे संकर लंबा यानि इसके विसम भी जी करते हैं रेज हो जाएगा सुद्ध बवना सुद्ध बवना पौधा हो जाएगा अब इकार रेशियो देखेंगे यानि फिनोटाइप रेशियो अनुपात कि आप फिजिकली देख कर बता दिए कि कितने पौधे लंबे हैं तरह एक हो गया दो अवर तीन पौधे लंबे होगे एक क्या होगया बॉना तो फिनोटाइप हो गया जिनोटाइप कि होते हैं जीनो टाइब है, जीनो टाइब रेसियो जहोगा है अब आप देखेंगे केटल्टि कंबत टी ये कही है एक कर दिया क्रफटि कितने डौँ आतो लेग दिया विए के अधार दर लिखा रकाया यानि कि जLk लिखा करण करन का नियम होता है एक संक्र्णपरा अधारित हैं नियम करया जाता है तब prêt लमभा, पूदा और बॉहना पूदा दोने प्रस्थानपिजी ना pussy आए दूसरा वाला लक्षर क्या है झो प्रवारिषिक मेंीडिक शुद्रेकिण गया चिपने के बाद भी दिमीडिक में देखने के पूदा पूद्रा यानि कि वह भुता कन्यों धन्यबाद थेंकिए